आपका स्वागत है दोस्तों आज हम आपके लिए स्मार्ट वॉच लाए है स्मार्ट वॉच जो की काफी ही बेजिक और एंट्री लेवल की स्मार्ट वॉच है जो है BZ09 स्मार्ट वॉच यह वाली स्मार्ट वॉच इसमें आपको सबसे पहला मैं बता दूं इसमें Bluetooth जो है वो नहीं आता है इसमें आपको मिलेगा SIM card का slot और memory card का slot लेकिन ये वीडियो स्टार्ट करने से पहले इसका unboxing करने से पहले आपको हमारी छोटी सी एक सहायता करनी होगी और वो सहायता है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने की चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि हमारे regular videos जो है वो आपको देखने को मिलते रहें और हमारे giveaway जो हम करते रहते हैं उसकी updates भी आपको मिलते रहें तो चलिए इसका unboxing करते हैं ये कुछ इस तरह से silk bag में आता है इसको हम ऐसे खोलेंगे ये बैतरीन polythine bag के साथ आता है और इसके अंदर शांदार packing के साथ आपको मेरी की smart watch कुछ इस तरह से ये है कौन सा golden color निकला है इसमें से इसमें तीन चार color आते हैं ये है DZ09 smart watch जिसमें की केबल दिया है और इसकी बैटरी दी गई है तो इसके अंदर बैटरी कुछ इस तरह से डालेंगे हम पीछे से यहां पर यहां से ये खोल जाएगा ये खोल गया अब इसकी बैटरी जो है ये इसमें लगेगी यहां पर आप देख सकते हैं memory card यहां पर memory card और ये sim card का slot जो है वो दिया गया है दोनों ही आप इसमें लगा सकते हैं ये मैंने बैटरी जो है वो लगा दिया है इसको ऐसे करेंगे बंद ये बंद हो गया यहां पर जो बटन है इससे ये स्टार्ट होगी कुछ इस तरह से ये स्टार्ट हो गई है और अभी इसमें menu जो है menu के अंदर बहुत सारे functions, options दिये गए हैं यूजर प्रोफाइल है, फाइल मैनेजर, कैल्कुलेटर और अलराम इसमें सेट कर सकते हैं आप तो ये सारे functions जो हैं वो इसमें दिये गए हैं, camera है, audio player है, pedometer है, slip monitor भी इसमें दिया गया है फिर sedatory reminder है, facebook, whatsapp, twitter इसके लिए आपको आपका जो sim card है वो इसमें डालना पड़ेगा क्योंकि ये bluetooth से नहीं चलती है बहुत सारे functions दिये गए हैं, caller है, dialer है, bluetooth है और call logs है, messaging है settings, phone book, image viewer, image अगर आपके memory card में है, तो आप सीधा ही इसमें देख सकते हैं और ये camera है, camera, VGA camera इसमें दिया गया है VGA camera इसमें दिया गया है, जो की बिल्कुल ना के बराबर है, तो इसका camera जो है वो मैं consider नहीं करता हूँ, इसको वापस हम एक बार बंद करेंगे, वापस से चालू करेंगे ये शायद hang हो गई है, क्योंकि ये काफी ही budgetary smart watch है तो इसमें हम ज़ादा कुछ expect नहीं कर सकते हैं फिलार, लेकिन फिर भी काफी अच्छी है बैटरी निगाल के वापस एक बार डाल दीजिए, जो भी issue होगा, वो sort out होगे, वापस से restart हो जाएगी ये देख सकते हैं, वापस से restart हो गई है और कुछ इस तरह का इसमें dialer, अलग-अलग dialer इसमें दिये गए हैं यहाँ पर touch करेंगे, तो dialer change होगा तो तीन dialer हैं, ये एक, दो और तीन, तीन ताइप के dialer इसमें दिये गए हैं और हम पिछली बार नहीं देख पाए थे, वो था camera तो camera एक बार हम देख लेते हैं menu के अंदर जाएंगे, बहुत सारे functions हैं, इसमें camera भी available है लेकिन camera किसी वज़े से फिलहाल शायद खुल नहीं रहा है लेकिन camera वैसे इसमें जो आता है वो VGA camera आता है तो VGA camera हमारे लिए किसी भी काम का नहीं है तो चलिए दोस्तों ये DZ09 smartwatch जो है वो आपको कैसी लगी अगर आप चाहे तो entry level की smartwatch ये ले सकते हैं, इसमें जादा functions तो नहीं है लेकिन चितने भी हैं वो इस amount में बहुत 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 जादा function है क्योंकि ये amount में कोई भी smartwatch आपको कभी भी कहीं से भी नहीं मिलेगी बहुत ही minor amount के साथ DZ09 ये वाली smartwatch आपको आज मिलने वाली है आपको कहां से मिलेगी, आपको मिलेगी हम से upgrade इंडिया से अगर आपको ये smartwatch चाहिए, आप नीचे दिये गए WhatsApp लिंक पर क्लिक कर सकते हैं और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है, चैनल को subscribe कीजिए, बेल आइकन को click कीजिए और हमारे वीडियो इसको देखना ना बुलिएगा दोस्तों, वीडियो को like करना भी ना बुलिएगा तो चलिए आज का ये DZ09 smartwatch का review जो है वो हमने खत्म कर दिया है और मैं बहुत जादा इसकी प्रशंचा नहीं कर रहा हूँ लेकिन value for money product है इतना जरूर बताऊंगा आप इस smartwatch को 5000, 10,000, 15,000 की smartwatch से compare ना कीजिएगा क्योंकि ये entry level की smartwatch है तनिवाद दोस्तों ये वीडियो कैसा लगता है इसकी comment सरूर कीजिए का तो याद रखिए दोस्तों आप देख रहे थे upgrade इंडिया और मैं हूँ पार्ट जोशी तनिवाद दोस्तों तेंक्यू